Hello everyone, I am Aastha. Welcome to government job genuine notification YouTube channel. Railway vacancy को लेकर के एक और न्यू नोटिस आया हुआ है जिसके बारे में हम इस video में बात करेंगे। Railway vacancy 2023-24, आप सभी जानते हैं रेलवे में वैकेंसी आने वाली है 2023 और 24 तक ये जो नोटिफिकेशंस हैं रिलीज़ हो जाएंगे और लगभग सभी डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज आने वाली हैं। ये मैंने काफ़ी टाइम पहले एक video अपलोड किया था, उसमें आपको इन्फॉर्म किया था कि रेलवे में वैकेंसी आने वाली है। कितनी कितनी वैकेंसीज, ग्रुप वाइज वैकेंसीज के बारे में मैंने आपको बताया था। अगर आपने वो video नहीं देखा है तो रेलवे जॉब प्रोफाइल प्लेलिस्ट मैंने क्रिएट की हुई है, वहाँ पर आपको रेलवे जॉब से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन के ऊपर मैंने video अपलोड किए हुए हैं ना, तो पोस्ट वाइज आपको सारे वीडियोस भी मिल जाएंगे और जो लेटेस्ट नोटिस रिलीज होते हैं वो भी मैं आपको उसी प्लेलिस्ट में मेंशन कर देती हूँ। ओके, उस प्लेलिस्ट में ऐड करती हूँ सारे वीडियोस रेलवे जॉब से रिलेटेड, तो उसको आप जरूर चेक कर लीजिएगा। अभी जो नोटिस आया है लेटेस्ट नोटिस है, ऑफिशियल है, कोई पेपर कटिंग या मैं ऐसी कोई न्यूज़ के बारे में बात नहीं कर रही हूँ, ऑफिशियली नोटिस यहाँ पर आया है। और ये जो नोटिस है इसमें बताया गया है कि रेलवे में डिपार्टमेंट्स होते हैं अलग-अलग, किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज हैं। अभी आप देख रहे हैं रेलवे में अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, जैसे कि, अ, सिक्योरिटी में आ जाता है आपका rpf, accounts, signal, store, medical, civil, electrical, personnel और इसके अलावा अदर डिपार्टमेंट्स भी हैं। सभी डिपार्टमेंट्स के बारे में यहाँ पर बता दिया गया है कि किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज हैं रेलवे में। और ये जो, अ, वैकेंसी की detail जो आपको प्रोवाइड की गई है, बताई गई है, ये आपकी 1 दिसंबर 2022 के बेस पर बताई गई है। सो इसी मंथ का ये पूरा डाटा है, पूरा आपको detail diya gaya है, जिसमें कि गजेटेड एंड non gazetted सभी पोस्ट के बारे में बताया गया है। तो अब ये जो वैकेंसीज आएंगी, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट पूछ भी रहे थे कि rpf की वैकेंसी आएगी या नहीं, या अदर किसी डिपार्टमेंट में स्टोर के लिए भी कमेंट आया था कि स्टोर के बारे में आप बताइए, तो यहाँ पर मैं आपको सभी डिपार्टमेंट को लेकर के वैकेंसी बता दी गई है, किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज हैं रेलवे में। और ये जो वैकेंसी है, ऑब्वियसली जब यहाँ पर ये वैकेंसीज हैं तो अब जो notification, न्यू नोटिस जब रिलीज होगा रेलवे की तरफ से भर्ती का, तो ये भर्तियां भी, यानी कि ये जो डिपार्टमेंट्स हैं इनमें से जिस भी डिपार्टमेंट को आप ज्वाइन करना चाहते हैं, जिसके लिए भी आप एलिजिबिलिटी रखते हैं, आपके लिए वैकेंसीज आ रही है। लगभग सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज हैं। Group C, group B, group D सभी के लिए वैकेंसीज है। ग्रुप ए, क्योंकि यहाँ पर गजेटेड एंड non gazetted सभी के बारे में इन्फॉर्म किया गया है। तो चलिए हम देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं ये 23/12/2022 यानी कल का है ये नोटिस, ठीक है। Vacancies under various departments of railway, ये कल का है। और ये आपका जो वैकेंसी के बारे में इन्फॉर्म आपको किया जा रहा है ये 1 दिसंबर 2022 के बेस पर ये आपको पूरा यहाँ पर लिस्ट प्रोवाइड की गई है। ये देखिए the detail of, एक मिनट।
The detail of existing gazetted and non gazetted vacancies as on first December 2022 in various departments of railways. ठीक है, अब आप जिस भी department के लिए, क्योंकि rpf के लिए भी काफ़ी कैंडिडेट वेट कर रहे हैं, पूछते हैं rpf की वैकेंसीज, तो यहाँ पर आप सिक्योरिटी में आ जाएगा rpf. सभी department का इंफॉर्मेशन है। फर्स्ट में यहाँ पर आप देख रहे हैं अकाउंट्स, अकाउंट्स में 12,455 वैकेंसीज हैं, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं अकाउंट में। एडमिनिस्ट्रेशन में है 4,227, सिविल में है आठ हज़ार, सतासी हज़ार, eighty seven thousand six hundred fifty four. Civil में काफ़ी ज़्यादा, यानी सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो वैकेंसीज लिस्ट यहाँ पर प्रोवाइड की गई है उसमें I think civil में ही सबसे ज़्यादा वैकेंसी है 87,654। इलेक्ट्रिकल में अड़तीस हज़ार छियानवे है, मैकेनिकल में चौंसठ हज़ार तीन सौ छियालीस, मेडिकल में पाँच हज़ार एक सौ तिरानवे। अब जैसे मेडिकल department है तो इसमें डॉक्टर की यानी ग्रुप ए की भी पोस्ट हो सकती है और ग्रुप बी, group c की भी पोस्ट हो सकती है, क्योंकि डी को तो सी में ही इन्वॉल्व कर दिया है। So group B and group C की भी पोस्ट हो सकती है, जिसमें कि आपकी अटेंडेंट वगैरह होते हैं या नर्स की वैकेंसी होती है। यहाँ पर सिर्फ department की हम बात कर रहे हैं, पोस्ट की बात नहीं कर रहे हैं। किस किस department में कितनी वैकेंसीज हैं। अब उस department में सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज हो सकती हैं, टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएट सभी कैंडिडेट के लिए। पर्सनल जो है उसमें 3,944 हैं, सिक्योरिटी में 9,068, यानी कि rpf की जो वैकेंसी है, यानी सिक्योरिटी में rpf का ही काफ़ी कैंडिडेट वेट कर रहे हैं एसआई और कांस्टेबल पोस्ट के लिए, तो इनकी वैकेंसीज यहाँ पर लगभग आ सकती हैं। नेक्स्ट है सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन में 14,000 वैकेंसी है, स्टोर में 8,881 है, ट्रैफिक एंड ट्रांसपोर्टेशन में बासठ हज़ार, sixty two thousand two hundred sixty four vacancies हैं एंड मिसलेनियस पाँच सौ अठहत्तर हैं। सो ये यहाँ पर department वाइज वैकेंसीज यहाँ पर बताई गई हैं किस department में। अगर आप सिक्योरिटी में जाना चाहते हैं तो सिक्योरिटी में कांस्टेबल की पोस्ट होती है, तो आप टेंथ पर, टेंथ बेस पर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और अगर इसमें एसआई की वैकेंसी आती है तो ट्वेल्थ ग्रेजुएट पर कर सकते हैं। अलग-अलग पोस्ट के हिसाब से होगा, लेकिन जिस भी department के लिए आप वेट कर रहे हैं कि किस department में कितनी वैकेंसीज है, आप जिस department को ज्वाइन करना चाहते हैं रेलवे में, यहाँ पर आप देख सकते हैं उस department में इन फ्यूचर जो notification रिलीज होगा रेलवे upcoming vacancies का न्यू नोटिस जब आएगा तो उसमें आपके लिए किस department में कितनी वैकेंसीज रिलीज हो सकती हैं, ये यहाँ पर detail प्रोवाइड कर दी गई है और मैंने डेट भी आपको बता दी है। और ये जो vacancy detail है ये भी 1 दिसंबर 2022 के बेस पर इन्होंने यहाँ पर ये हमको लिस्ट प्रोवाइड की है। ओके, सो यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़रूरी थी क्योंकि rpf से काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि मैम rpf से रिलेटेड कोई भी update हो तो आप प्लीज़ दीजिए, इसकी वैकेंसी आएँगी या नहीं, क्या सिर्फ कांस्टेबल की आएँगी या सिर्फ एसआई की आएँगी। तो अभी rpf में 9000, rpf क्या सिक्योरिटी हम डिपार्टमेंट्स कह सकते हैं, सिक्योरिटी department में नौ हज़ार अड़सठ टोटल वैकेंसीज हैं। अब इसमें वैकेंसीज कितनी आती हैं, किस पोस्ट के लिए कितनी आती है, वो आगे जैसे ही कोई update आएगा तो मैं आपको सारी जो भी update आता है, नोटिस आता है, मैं आपको प्रोवाइड करूंगी। एंड रेलवे से जुड़ी हुई जो भी इंफॉर्मेशन या जैसे ही कोई भी latest update मेरे पास आता है, मुझे कोई भी इंफॉर्मेशन मिलती है, मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। क्योंकि railway vacancy जो भी मेरे व्यूअर या सब्सक्राइबर्स हैं वो रेलवे वैकेंसीज़ के लिए ज़्यादा वेट कर रहे हैं, रेलवे की वैकेंसी कम आएगी या इसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन हो, आप, आप सभी काफ़ी वेट कर रहे हैं इसका। तो रेलवे से जुड़ी हुए जो भी update हैं मैं आपको यहाँ प्रोवाइड करती हूँ। वैसे तो government job vacancy से रिलेटेड जो भी बड़ी भर्ती से रिलेटेड update आएंगे, इंडिया पोस्ट में जब भी जैसे ही कोई update आता है वो भी मैं आपको प्रोवाइड करूँगी। सो अगर आप इस तरह की वैकेंसी सर्च कर रहे हैं तो आप मेरे channel को subscribe कर लीजिएगा। ये video अगर आपको पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो तो video को लाइक कीजिए। Thank you.